हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं, जो भी छात्र बीए थर्ड ईयर में है, सॉरी b.a 2nd year में है, उनके लिए हम एजुकेशन का पेपर लेके आए हैं, जिसमें यूनिट नंबर हम थ्री को देखेंगे। और ये क्या है, दो हज़ार इक्कीस के इंप्रूवमेंट या फिर Back paper के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ से क्वेश्चन कोई बाहर नहीं जाने वाला है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों को शेयर कर दो, कोई इशू आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना, जो मैं बोल रहा हूं यहां से बाहर कुछ नहीं आएगा। आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और हाँ, b.a Paper Hacker को और Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये दोनों चैनल Paper Hacker और b.a Paper Hacker आपके लाइफ बदल देंगे। चैनल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर दो इस वीडियो को। और पीडीएफ को सभी लोग डाउनलोड करेंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। जो क्वेश्चन बता रहा हूं इन क्वेश्चनों को पढ़ लेना। कानपुर यूनिवर्सिटी वाले, आगरा, एमजेपीआरयू, यूपी के सभी यूनिवर्सिटी वाले इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा, मैं आपसे वादा करता हूं। देखिए, यूनिट नंबर थ्री में पहला क्वेश्चन है और पहला क्वेश्चन इस प्रकार से ही आंसर दिए होंगे इसके। और आपको फटाफट आपको क्या करना होगा, क्वेश्चन को पढ़ना है और आंसर पढ़ना है, क्वेश्चन पढ़ना है, आंसर पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है। इस प्रकार से आपको याद करना है। पहला क्वेश्चन है, शरीर के आकार और स्वरूप, शारीरिक कार्य और गति संबंधी क्षमताओं, वृद्धि और उपलब्धि, ज्ञान और रुचियों और अभिवृद्धियों और व्यक्तियों की लक्षणों में माप की जाने वाली भिन्नताओं की उपस्थिति सिद्ध कह सकते हैं सिद्ध की जा चुकी है। ये कथन किसका है? तो आप कहे सभी कहेंगे ये टाइलर का सिद्धांत है। ये जो कथन दिया था वो टाइलर ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये परिभाषा दी, किसने ये परिभाषा दी थी कि व्यक्तिगत भिन्नताओं में संपूर्ण व्यक्ति व्यक्तित्व का कोई भी ऐसा पहलू सम्मिलित हो सकता है जिसका माप किया जा सके। तो ये किसने कहा था? ये स्किनर ने कहा था। ठीक है, स्किनर। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ क्या बोला गया है, जो बुद्धि अमृत विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है, ये विचार किसका है? तो आप सभी का कहेंगे ये टा ये टरमैन का है। क्या है? टरमैन का है। ऑप्शन नंबर हम किसकी ओर जाएंगे? सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा कि बुद्ध जो बुद्धि व्यक्ति की संपूर्ण शक्ति का योग और या फिर सार्वभौमिक योग्यता है जिसके द्वारा उद्देश्यनीय कार्य करता है और तर्कपूर्ण ढंग से सोचता है और प्रभावपूर्ण ढंग से वातावरण के साथ संपर्क स्थापित करता है। ये किसने कहा था? तो आपने ये कहा होगा वेस्लर ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कथन बुद्धि सीखने या फिर कह सकते हैं बुद्धि सीखने या अनुभव का लाभ उठाने की क्षमता का विचार है। ये किसका कथन था? आप कहेंगे ये डियरबॉर्न का सिद्धांत था या फिर कथन था। ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोल रहा है कि ये कथन किस मनोविज्ञान का था कि जो बुद्ध, जो बुद्ध होते हैं, ठीक है, बुद्ध कह सकते हैं, बुद्धि, बुद्धि जो बुद्धि होती है हमारी, वो बुद्धि सापेक्ष रूप से, रूप में नवीन परिस्थितियों में अभियोग, अभियोजित करने की जन्मजात योग्यता है। ये किसने कहा था? तो आप कहेंगे वर्ट ने कहा था कि जो बुद्धि सापेक्ष रूप में नवीन परिस्थितियों में अभियोजित करने की जन्मजात योग्यता है। तो ये किसने कहा, ये कथन किसका था? तो आप कहेंगे ये वर्ट का कथन था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि बुद्धि किस प्रकार की योग्यता है, तो आप कहोगे जन्मजात योग्यता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है स्टीफोर्ड ने, स्टीफोर्ड विने स्केल निम्न में से किसे मापने या परीक्षण का प्रयोग किया जाता है? तो आप कहोगे बुद्धि को नापने के लिए स्टेफोर्ड कह सकते हैं स्टैनफोर्ड विने स्केल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है बुद्धि का द्वितीय सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो आप कहेंगे स्पीयरमैन ने किया था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। बुद्धि के बहु कह सकते हैं बहुमानविक योग्यताओं, योग्यताओं के प्रतिपादक हैं कौन है? तो आप कहोगे ये कैली थी, एक तो कैली और था, था कह सकते हैं थर्स्टन। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, थर्स्टन और कैली। यहाँ कह रहा है बुद्धि की बहुखंडीय और बहुत्व सिद्धांत से संबंधित था, तो वो था हमारा क्या था बेटा? वो था हमारा थॉर्नडाइक। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुद्धि की एक खंड सिद्धांत के जनक हैं, तो वो थे बीने और टर, कहते बीने और टर्मन। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन बोला गया है प्रसिद्ध मनोविज्ञान गिलफोर्ड ने बुद्धि के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? आप कहोगे त्रियाम, त्रिआयाम या, या फिर कह सकते हैं त्रियाम या फिर सम्मिलित सिद्धांत, त्रियाम या फिर सम्मिलित सिद्धांत था, उसका उन्होंने क्या किया था? प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुद्धि परीक्षण में कौन सा नाम संबंधित है? तो आप सभी को पता है वो है हमारा Alfred Binet. Option number B की ओर जाएंगे। प्रथम बुद्धि परीक्षण का विकास किया गया था, तो आप बीने द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानसिक आयु का विचार मनोविज्ञान ने प्रस्तुत किया, तो आप कहोगे बीने ने प्रस्तुत किया। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है पदानुक्रमित बुद्धि सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो आप कहोगे वर्ट और वॉरेन ने किया था। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए बीने साइमन का संबंध था, तो ये बुद्धि परीक्षण से था। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीडीएफ सभी लोग डाउनलोड करेंगे, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। किस मनोवैज्ञानिक ने सर्वप्रथम प्रयोगशाला स्थापित की? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, वुंट ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन और स्टर्न मनोविज्ञान किस देश से संबंधित थे? अमेरिका से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कथन किस मनोविज्ञान ने दिया कि मानसिक आयु किसी व्यक्ति के द्वारा प्राप्त सीमा की वह अभिव्यक्ति है जो उसके कार्यों द्वारा की जाती है और किसी आयु विशेष में इनकी अपेक्षा होती है? तो डॉक्टर माथुर द्वारा कहा गया। मैं सभी से वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, पास होने से कोई रोक नहीं सकता। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं तो, तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, डाउनलोड कर लेना मेरे दोस्त, बहुत जरूरी है आपके लिए, आपकी लाइफ बदल देगी ये भी, ये पीडीएफ समझ लो, आप बहुत अच्छे नंबर से पास होने वाले हैं। यहाँ कह रहा है मानसिक आयु में मानक क्रिया मतलब मापन किया जाता है, तो बुद्धि का जो मानसिक आयु है उसमें यदि आपको आ, मापन किया जाता है तो बुद्धि का उसके अंदर कितनी बुद्धि है। अब बुद्धि लब्धि की बात करें तो क्या होता है, तो आप सभी का आना चाहिए बुद्धि लब्धि बराबर होता है मानसिक आयु जितनी आपकी आयु है और वास्तविक आय आयु और इंटू से सौ से गुणा कर देते हैं, तो ये बुद्धि लब्धि का सूत्र होता है, इसको याद कर लेना। किसी कह रहा है यदि एक बालक की मानसिक आयु कितनी है, पंद्रह है, और उसकी वास्तविक आयु कितनी है, दस है, तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो हमने बताया ना पंद्रह बटे क्या करेंगे, दस करेंगे इंटू सौ करेंगे, तो आप लगा लो पांच से काट दो या फिर दस से काट दो, तो इसकी कितनी आ जाएगी, डेढ़ सौ आ जाएगी बुद्धि लब्धि, ऑप्शन नंबर डी रहेगा। इस प्रकार से क्वेश्चन को करते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है प्रति प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि होती है, तो आप कहोगे जो प्रतिभाशाली व्यक्ति होता है उसकी जो बुद्धि लब्धि होती है वो होती है बेटा चालीस <coughs> एक सौ चालीस से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है एक बालक की वास्तविक आयु आठ है, मानसिक आयु इतनी है, तो उसका कौन सा सत्य है, बुद्धि लब्धि कौन सी होगी? आपको मैंने बताया मानसिक आयु को ऊपर रख देते हैं और इसको नीचे रखेंगे और सौ से गुणा करेंगे, दो से काटिए तो यहाँ चार आ जाएगा, यहाँ काटेंगे तो पांच आ जाएगा, फिर दो कर यहाँ पचास आ जाएगा, इसको काटेंगे तो पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है, यही हमारा आ गया आंसर। ऑप्शन नंबर क्या आएगा बेटा, हाँ देख लो बुद्धि लब्धि option number B. Next question है बुद्धि लब्धि का वर्गीकरण किस मनोविज्ञान ने किया था? तो आपको पता है वो किसने किया था, टर्मैन ने किया था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एक बालक की बुद्धि लब्धि कितनी है बेटा, एक सौ चार है, तो बुद्धि स्तर कितना होगा? तो आप कहोगे समान बुद्धि स्तर होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए की ओर, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एक बालक की बुद्धि लब्धि पिचासी है, तो उसकी वास्तविक बुद्धि स्तर कितना होगा? तो आप कहोगे मंद बुद्धि होगा। कैसा होगा, बालक की बुद्धि स्तर क्या होगा? तो आप कहोगे यदि पिचासी बुद्धि लब्धि है तो उसका जो मंद सोच वाला होगा, मंद बुद्धि वाला बालक होगा। यदि एक सौ चालीस से अधिक होती है तो वह प्रतिभाशाली होता है, बहुत ज्ञानी व्यक्ति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि बारह वर्ष में बारह वर्ष में साठ वर्ष के बालक के लिए हिंदी में डॉक्टर एम जो जलोट ने कौन सा परीक्षण निर्माण किया? तो आप सभी कहेंगे साधारण मानसिक योग्यता परीक्षण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है बुद्धि लब्धि के सूत्र में एम ए का जो पर्याप्त है, तो आप कहेंगे मानसिक आयु से पर्याप्त है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। यहाँ है आर्मी अल्फा बुद्धि परीक्षण दिया गया, तो आप कहोगे ये जो दिया गया था वो दिया गया था सामूहिक सामूहिक शाब्दिक बुद्धि लक्षण द्वारा और परीक्षण द्वारा। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर, जो थॉर्नडाइक थे उन्होंने बताया बुद्धि के बारे में क्या बताया था? वो उन्होंने बताया था बुद्धि, बताया कि बुद्धि क्या होती है, अमूर्ति क्या होती है, अमूर्त होती है। क्या होती है? अमूर्त होती है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। अमूर्त होती है, इसको बताया था कि जो थॉर्नडाइक थे उन्होंने बताया जो बुद्धि होती है वो कैसी होती है, अमूर्त होती है, अमूर्त, ठीक है, अमूर्त होती है, इसको याद रखेंगे। किसने कहा कि व्यक्तित्व, देखो किसने कहा कि व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन मनोशारीरिक गुणों का गुणोत्तम संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अद्वितीय समायोजन को निर्धारित करता है, तो आप सभी कहेंगे वो करता है, कह सकते हैं ओलपोर्ट द्वारा। ऑप्शन नंबर ओलपोर्ट, ठीक है, ओलपोर्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यक्तित्व की धारणा को माना जाता है, तो आप कहोगे ये होता है मना शारीरिक। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी की ओर जाएंगे। यह व्यक्तित्व का सर्वोत्तम वर्गीकरण किसने किया, तो आप कहोगे ये कहा था हिप्पोक्रेटिन, हिप्पोक्रेटिस, सॉरी हिप्पोक्रेटिस द्वारा किया गया था व्यक्तित्व का सर्वप्रथम वर्गीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाएंगे। व्यक्तित्व का विकास प्रभावित होता है, तो वो होता है अनुवंशिक क्रम और वातावरण द्वारा। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का योग है, ये किसने कहा था, तो आप सभी कहेंगे ये बोल बोलेंटाइन ने कहा था, जिसे बलेंटाइन कहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या सी की ओर जाएंगे, सॉरी बेलेंटाइन है, ठीक है, यहाँ बेलेंटाइन होगा, यहाँ बेलेंटाइन, ठीक है, ये होगा बेलेंटाइन, वेलेंटाइन ने कहा। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। यहाँ कह रहा है व्यक्तित्व की पहली और मुख्य विशेषता क्या होती है, ये होता है आत्मचेतना। क्या होती है, ये व्यक्तित्व की पहली और प्रमुख विशेषता होती है आत्मचेतना। यहाँ बोला गया है परसोना किस भाषा का शब्द है, तो आप कहोगे ले लैटिन भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि व्यक्तित्व एक व्यक्ति के संपूर्ण व्यवहार, प्रतिमान और उसकी विशेषताओं के योग का उल्लेख करता है, ये कथन किसका है, तो आप सभी कहेंगे ये विग एंड विग एंड हर्ट का है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। यहां बोला गया है कि व्यक्तित्व के दो प्रकारों, वही मूर्खी और अंतर्मुखी में जिसमें वर्गीकरण किया वो क्या किया था, युंग का किया था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। यहां बोला गया व्यक्तित्व के प्रकारों का विभाजन किस आधार पर हुआ, तो आप हो गए शरीर की रचना के आधार पर, समाजशास्त्र दृष्टिकोण के आधार पर, मनोविज्ञान दृष्टिकोण के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है किसने विचार दिया, किसने विचार दिया कि इंदुम और अहम और अध्यम, ये किसका था, अत्य कह सकते हैं अत्यहम, तो ये था फ्राइड का था। ऑप्शन नंबर सी की ये बात करेंगे, फ्राइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन मानसिक का विचार दिया, ये भी किसने किया था? फ्राइड ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कौन व्यक्तित्व, यहाँ कह रहा है कौन व्यक्तित्व परीक्षण की विधि नहीं है, तो आप कहेंगे ये समा कह सकते हैं समाज नीति विधि क्या है, एक क्या होती है समाज नीति जो विधि होती है वो एक व्यक्तित्व परीक्षण की विधि नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए यहाँ बोला गया है अंतर्मुखी बहुमुखता, अंतर्मुखता और बहुमुखता प्रकार किसके होते हैं? ये होते हैं व्यक्तित्व के प्रकार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है जुंग के अनुसार व्यक्तित्व का प्रकार नहीं है, तो जुंग के आधार मतलब जुंग जो जुंग जड़ जाती है लोगों को उसके अंदर व्यक्तित्व का प्रकार नहीं है, वो सामाजिक प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है व्यक्तित्व एक व्यक्ति के व्यवहार के तरीकों और रुचियों और दृष्टिकोणों, क्षमताओं, योग्यताओं और अभिरुचियों का सबसे विशिष्ट संगठन है, ये इस परिभाषा किसने दी? ये किसने दी थी? मन द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जर्मन वैज्ञानिक क्रेचम ने शारीरिक संरचना के आधार पर किसके प्रकारों, कितने प्रकारों के व्यक्तित्व का वर्णन किया? तो आप वो तीन प्रकार के व्यक्तित्व का वर्णन किया है। निम्न में से व्यक्तित्व मापन की कौन सी विधि वस्तुनिष्ठ है? तो आप कहोगे ये है शारीरिक परीक्षण की विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि सामाजिक समा, कह सकते हैं सामाजिक आशावादी और अहंकारवादी और अवसरवादी व्यक्तित्व का बालक होता है, कैसा होता है? ये बहुमुखी होता है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कौन सा विशेषण संगठन व्यक्तित्व की नहीं है? तो आप कहोगे असामाजिकता नहीं है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। बाकी आप जो कथन देख रहे हैं सत्य असत्य वाले, आप ये सब पीडीएफ में हम सारे देख पाएंगे। पीडीएफ को डाउनलोड करना ना भूलें। मैं आपसे वादा करता हूं कि फेल नहीं होने दूंगा। जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूं इससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप इस प्रकार से देख सकते हैं। आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके डाउनलोड कर लीजिए। और साथ ही साथ हमारे b.a Paper Hacker और BSc paper sorry BA Paper Hacker और Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोनों चैनल आपको सब्सक्राइब करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कोई इशू आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपका साथ हमेशा दूंगा। और इसके पार्ट नंबर फोर में यूनिट नंबर फोर को देखेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय, लव you दिल से। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और एक लाइक प्यारा सा दे दो, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में लव you to लिख दो। Thank you.